क्रिकेट की दुन्या के कई ऐसे किस्से हैं जिने सुन कर लोग हैरान रह जाएंगे क्रिकेट की पिच पर रोज कुछ ना कुछ अविश्वश्वश्णिये ही होता है तो एक ऐसी ही कहानी है ingland के एंडी लॉयट की लॉयड इंग्लेंड का वो बल्ले बाज जो टेस्ट क्रिकट के इतिहास में एक ओपनर की तौर पर खेला लेकिन कभी आउट ही नहीं हुआ इस रहच्स के पीछे एक दिल्चस्प घटना है दरसल लॉयड ने अपने टेस्ट केरियर का पहला मैच 14 जून 1984 को बेस्टेंडीज के खिलाफ खेला था जहां पर अपने पहले ही टेस्ट मैच में जब इंग्लेंड की तरफ से लॉयड ओपनिंग करने आए तो उनके साथ एक हाथ्षा हो गया हुआ ये कि जब लॉयड दस रन पर बल्ले बाजी कर रहे थे तभी बेस्टेंडीज के तीज के इंदबाच मैलकम मार्सल की खतरनाक बाउंसर उनके हेलमेट पर चा लगी जिससे लॉयड गंभीर रूप से खायल होकर फील्ड पर ही गिर पड़े आननफानन में उन्हें चोटिल हालत में अस्पिताल ले जाया गया जहां पर काफी समय तक उनका उपचार चला जिसके बादवा जिंदा तो बच गये लेकिन दुरभाग से वापस कभी टेस्ट इस तरीके से लॉयड टेस्ट इत्यास के कलौते ऐसे ओपनर बल्ले बाज बन गए जो कभी आउठी नहीं हुए